बॉलिवुट से अब हॉलिवुट की दुनिया में अपना सितारा बुलंद कर चुकी बॉलिवुट की देशी गल प्रियंका चोपडा ने हाल ही में अपनी जिंदगी के कई उतार चड़हाफ के बारे में बात की एक कारेक्रम में पहुची प्रियंका ने दिल खोल कर बाती की दरसल प्रियंका को पावर ओफ वुमन का सम्मान दिया गया इसलिए वो यहाँ पहुची थी प्रियांका ने यहां अपने स्ट्रॉगल के दिनों को याद किया उन दिनों को याद करती हुए प्रियांका बताती है कि करियर के शुरुवात में जब वो 18 या 19 साल की थी तब उन्हें हासियात पत्च शर्तों पर काम करने के लिए मजबूर किया जाता था उन्हें कहा जाता था कि कम salary लो नहीं तो तुम्हारी जगा किसी और को ले लिया जाएगा माहिलाएं इस entertainment business में replaceable है प्रियांका आगे बताती है कि कैसे उन्होंने industry से बाहर होते हुए भी अपनी जगा बनाई बता दे कि प्रियांका फिलहाल American TV सीरीज क्वांटिको की शूटिंग में बिजी है इसके अलावा वो कुछ दिनों पहले माधुरी दिक्षित की जिंदगी पर बन रहे एक शो की वज़ा से भी सुर्खियों में आई थी जिसे लेकर खबर आई थी कि प्रियांका उसे प्रोड्यूस करेंगी नेक्स्ट नाइन न्यूस के लिए प्रियांका की रिपोर्ट